सुल्या रमान रहीम, Mathematics for Class 9, Unit 3, Logarithm आज हम Exercise 6.3, Question No. 2 की तमाम पार सॉल करेंगे Mathematics Class 9, Exercise 3.2, आज इसमें Question No. 2 सॉल करेंगे, Question No. 2 में आप लोगों से का जा रहा है कि Find the following, ठीक है आप लोगों को Log 2, Log 3, Log 5, Log 7 की Values given हैं और आप लोगों से मज़ीद Log 105, 108 इनकी Values आप लोगों में मालूम करने हैं तो फर्स पार्ट की तरह पार रहा हूं, फर्स पार्ट में कह रहे हैं कि आप करो Log 105 की खीमत मालूम करो ठीक है, जब के हमें मुख्तलिक Values Log के given हैं यह लाग 2, लाग 3, लाग 5, लाग 7 ठीक है, तो इस 105 के हम इस तरह वेक्टर्स बनाएंगे कि उसमें यह वेल्यूज लाग 2, लाग 3, 5 और 7 आजाएं ठीक है, ठीक है, तो चलो इसके वेक्टर्स बनाते हैं 105 चलो फस्ट में इस को 5 से डिवाइड करता हूँ, ठीक है, तो 5, 2s are 10, ठीक है, तो means 2 पे डिवाइड हो रहा है और इस तरह 5, 1s are 5, ठीक है, अब यह 3 पे डिवाइड हो सकता है, 21 जो है आप 3 पे डिवाइड करें, so 3, 7s are 21, so means इस 105 को लाग 105 को मैं इस तरह लिक रहा हूँ, यह क्यों इस तरह लिक रहा हूँ, क्योंकि हमें लाग 2, लाग 3, लाग 5, और लाग 7 की वीडियो गेवन है, so 105 को मैं इस पाम में लिक रहा हूँ, means 3 multiply by 5, multiply by 7, ठीक है, इस पाम में लिक रहा हूँ, ठीक है, अब हम लाग rules पर चुके हैं, कि जब आप लोग इम पास यह multiply पाम में हो, तो इसक आप simple इसी तरह लिक सकते हैं, कि लाग 3 multiply प्लस वाम में convert हो जाएगा, जब आप इसको अलएद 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 लिक थे हैं, ठीक है, तो लाग 5, लस लाग 7, ठीक है, यह हमने क्यों इस तरह लिका, कि चलो मैं आप लोगं को लाग rules बता देता हूँ, लाग rules हमने पढ़ा लाग m into n, ठीक है, अगर यह multiplier पाहम में हो, इसको अलएद अलएद अगर आप लिकना चाहें, तो यह एकोल तो लाग m, लस लाग m, ठीक है, यह multiplication convert हो जाएगा, किसमें, लस sign में, ठीक है, जब को division आप लोगं का, लाग अलएद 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 ठ्किक, लग्त्री की विल्य है, और अवर्याओ कि टानी प्ल्तर अवर्याय में प्ल्तर अल्प्रुण ठीक की वैओ का टानी एफ गेच लग्त्राوع की टानी जोल्प्रुण भी में पास य 990, ठीक है, बस लाग 7 के वेल्य आप लोगों को गेवन है, यह जरो, 0.8451, अर इन तीन वेल्य उसको आप लोग 8 करो, तो यह रिए रिसर्ट, ठीक है, तो 1 प्लस 0 प्लस 1, यह रिए एकल टू, 1 प्लस 1 दो हारे, 5 प्लस 9, 14, 14 प्लस 7, 21, 2 करी 2, 2 प्लस 5, 6, 6 प्लस 9, इस 15, 15 प्लस 7, 22 फ्लस 10, 16, 16 प्लस 4, प्लस 25, 20, 2 प्लस 25, के बार decimal point है तो यहां पे आप लोग का decimal point आ जाएगा ठीक है so this will be the answer the second part आप लोग को इन से बहंगा जा रहे है लाग 108 की विलिए तो इस तरह 108 को भी आप लोग को इसके factors बना देते हैं ठीक है 108 108 को मैं चलो पास 2 से divide कर रहा हूं so 2 5s are 10 or 2 4s are 8 again आप इसको 2 को divide करे so 2 2s are 4 or 2 7s are 14 ठीक है अब इसको मैं 3 पे कर देता हूं 3 9s are 27 यह अगें 3 पे हो रहे है ठीक है 3 3s are 9 so किसको आप देख सकते हैं log 108 को मैं लिक रहा हूं that is equal to log 108 108 की जगा मैं लिक रहा हूं 2 multiply by 2 ठीक है जबकि 3 3 time multiply हो रहा है ठीक है multiply by 3 multiply by 3 and multiply by 3 ठीक है so या इसको चलो हम मज़ेद इस तरह लिख सकते हैं कि log 10 की 2 2 time multiply हो रहा है यह इसको मैं 2 raise to power 2 लिक सकता हूं और multiply by 3 3 time repeat हो रहा है so 3 raise to power 3 ठीक है अब यहां पर मैं लाग rule apply कर रहा हूं means चलो पहले प्लस वाले लाग rule apply कर देता हूं that is log 2 to the power 2 ठीक है अब यहां पर मैं लाग 3 raise to power 3 ठीक है यह रूल कौन सा रूल हमने उसका है log x and y अगर multiply का हमने हो तो उसको अगर आप अलेदा-लेदा करके लिखना चाहते है यह multiply plus में convert हो जाएगा means log of x plus log of y ठीक है जो rule आप use करवा रहे है उसको आप लोगोंने साथ लिखना होगा कि यह rule में apply कर रहा है अब मज़ीद इस पे हम एक और rule apply कर सकते हैं यह 2 आप लोगों पास coefficient में आ जाएगा ठीक है power rule जो इसको पाजाते है log of x means log of 2 plus यहां पे यह 3 power जो है यह coefficient में आ जाएगा और log of 3 ठीक है यह कौन सा rule हमने use कर दिया that was log x raise to power y x raise to power y यह power आप लोगों का coefficient में आ जाएगा means y log x ठीक है यह power आप लोगों पास coefficient यह base में आ रहे है और log up 2 एंडिसरा log up 3 ठीक है अब हमने log 2 और log 3 की values support करने है log 2 की क्यमत हमें यह केवान है जबकि log 3 की क्यमत हमें यह केवान है so putting the values of log 2 and log 3 so 2 log 2 की जगह में लिक रहा हूँ that is 0.3010 ठीक है plus इसी तरह 3 log 3 की खीमत आप लोग पास गेवन है it is 0.4771 ठीक है so इसको simplify करते है तो चलो परस टू को में multiply कर रहा हूँ so 0, 2 1s are 2, 2 0 or 3 2s are 6.0 ठीक है plus इसी तरह 3 multiply करे, 3 7 3s are 21 2 करी, 21 plus 2 that is 23 2 carry 12 12 plus 2 that is 14 so 14 means 4 के बाद आप लोगा रहा हूँ so now 3 plus 0 इसी तरह 8 कर रहा हूँ के रहा हूँ so that is equal to 3 1 plus 3 that is 3 3 plus 0 so that is 3 or 4 plus 6 that is 0 so 1 carry 1 plus 1 that is 2 so 2 के बाद आप दूसी में पहूँ so यह आप लोगों का answer आ रहा हूँ अच्छा 3rd part में कह रहा है कि क्यूबी प्रूट आप 72 उसका लाग हमने मालूम करने so इसको 72 क्यूबी प्रूट आप 72 को चलो हम इसकर लिख लेते हैं कि मीन 72 रेस टू पावर क्या हो जाएगा वन बाइट्री चीडिक क्यूबी प्रूट को वन बाइट्री से पर इसकर लिखते हैं में 72 को आप वेक्टराइब करने के लिख चलो फर्स्ट में 2 के डिवाइट कर रहा हूं 32006 और 1 के री और 62012 ठीक है so मज़ीद इसको हम कर देते हैं 2 से 2102 और 82016 ठीक है अब आब आप इसको अगें में 2 से करवा देता हूं अगेंस 9 2 से 18 5303 3 प्रियसiron 9 ओप आप आब आप आप आपेंस 72 को आप इसकड के लाग 72 मेंस 2 2 2 3 ठीक हैं आप आ आप आप आपेंगें और whole raise to power 1 by 3 इसको चलो मज़ीद में लिक रहा हूँ लाग 2 raise to power 3 and 2 3 raise to power 2 और whole lag 1 by 3 सब ठीक है चलो अब हम इस पे lag rule apply करते हैं तो first lag rule में यह play कर रहा हूँ कि power को मैं base में ले आ रहा हूँ ठीक है और यह आप लोग का हो जाएगा lag 2 raise to power 3 and 2 3 raise to power 2 ठीक है कौन सा rule में यह उसकर दिया है that is lag x raise to power y is equal to y आप लोग का base में आ चाटते है and log of x ठीक है यह rule हमने यहां पी यूश कर देगा अब multiplication वाला rule के वो plus में convert हो जाएगा means 1 divided by 3 into log 2 और यह आप लोग पासर 3 base में आ जाएगा plus 2 base में आ जाएगा log 3 2 base में आ जाएगा ठीक है साथ साथ यह 3 में दोनों के साथ मुल्टिप्लाई भी कर रहा हूं और साथ साथ लाग 2 और लाग 3 की वेडि़ भी फूट कर रहा हूं अजा हम जाएगा को मुल्ट्प्लाई कर रहा हूं तो 1 divided by 3 बॉल्ट्प्लाई by 3 और लाग 2 कि कि अपलें पास ये, okay, that is 0.3010, इसी करा ये, 2 multiply by 1 by 3, so that will be equal to 2 by 3, plus 2 divided by 3, और लाग 3 कि अपलें पास ये, 0.4771, ठीके, अब ये 3-3 आपस में कैं से रो रहे, और यहां से रिजल्ट आप लोगों का रहे, 0.3010, plus, अब आप लोगी सको चलाब काल्कुलेटर से में साल कर देखाऊं, means 2 multiply by 0.4771 is equal to this one divided by 3, so this is result आप लोगों का आ रहे, 0.3181, अब इन दोनों को चलो हम add कर देते हैं, so means 1 plus 0, 1 आएगा, 8 plus 1 that is 9, ठीके, 1 plus 0 that is 1, or 3 plus 3 is equal to 6, so yeah, आप लोगों कांट से मांगा जा रहें, ठीके, अचा, next part 4 में आप लोगों से मांगा जा रहे, lock 2.4, ठीके, so 2.4 को मैं चलो, इस तरह लिक रहा हूं, lock 2.4, अब इस point को खक्म करने के लिए हम क्या करते हैं, division में 1 लगाते हैं, और point के बाद आप लोगों पास सिर्फ एक डिजिट है, उस एक डिजिट के लिए हम 0, so means आप इसको लिख सकते हैं, 24 divided by 5, या इसको आप इस तरह भी लिख सकते हैं, के lock, इसको चलो, मैं 2 के डिवाइड कर देता हूं, so that will be equal to 12, divided by 5, ठीके, so means 12 को भी आप लिख सकते हैं, के that is log 3 multiply by 2 multiply by 2, ठीके, divided by 5, ठीके, so this can be written as, अगें चलो अगर आप इसको इस तरह लिख सकते हैं, के log 3 multiply by 2 raise to power 2, 2 divided by 5, अब log rules में इस पे apply कर वा रहा हूं, ठीके, जो plus multiply from है वो plus में convert हो जाएगा, means इसको में लिख रहा हूं, log 3 plus ये 2 power 2, so 2 base में जाएगा, log of 2, और division of 11 pass क्या हो जाएगा, that will be in minus 1, so minus log 5, now putting the value of log 3, log 2 and log 5, ठीके, so log 3 की value आप लों पास है, means this will be equal to zero point four double seven one, plus two time log 2 की खीमत आप लों पास है, zero point three zero one zero, और इसी तरहन लास्ट आप लों पास, log 5 की खीमत आप लों पास है, याप लों पास है, zero point six zero two zero, और लास्ट आप लों पास, minus zero point six nine nine zero, चलब कर लों पास सम्ट आप लों पास है, so this will be equal to, means one seven into two nine, ठीके, or seven into zero that will be equal to seven, ठीके, four plus six that will be equal to ten, means one point, or इसी हँ अब श्ट्रैक करे, zero point six double nine zero, so now 1 minus 0 that is 1 9 minus 9 0 7 say 2 subject नहीं कर सकते 9 साइ so this will be equal to 17 minus 9 so that is 8 okay or 6 that is 9 minus 6 that is 3 so means 0.3801 will be the answer it's a last part अगर आप लोग इसको चेक करें इसको मैं लिक रहा हूँ means this will be equal to log means 0.0081 ठीक है so again decimal point को खतम करने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ इसके जगा 1 लिक रहा हूँ ठीक है और कितने digits से 1,2,3,4 so 4,0 means 0,0,0,0 so means यहां से आप उन पास रिजल्ट आ रहे log ठीक चुल यह क्या बन जाएगा 81 divided by 10,000 ठीक है ठीक है अच्छा अब 81 को मैं लिक रहा हूँ means 81 को आप इस तरह लिक सकते 3 रहे अब आप पस तरह 3 से कर देते है तो 3,2 रहे 6 अब आप यह 7 3 रहे 21 ठीक है पिर अगें यह 3 से हो रहे तो 9,3 रहे 27 अगें आप इसको 3 से लिक सकते है 33,9 तो means 1,2,3,4 means आप इसको इस तरह लिक सकते है के लाग 81 के जगा में लिक रहा हूँ 3 raised to power 4 divided by यह भी आप लों पास actual 10 raised to power 4 हो जएगा ठीक है अब इसको चलो हम इस तरह भी लिक सकते है के लाग 3 divided by 10 चुमकि 10 को हम 5 multiply by 2 कर लेते हैं 2 multiply by 5 क्युमकि हमारे पास 10 की values नहीं है 2 और 5 की values है raised to power 4 ठीक है तो इस पर लाग rule एपलाई कर रहा हूँ चलो फस्ट यह 4 जो है आप लोग उनका coefficient में जाएगा 4 और इस पर चलो लाग rule अग्रेन एपलाई कर रहा है आप लाग 3 यह प्लस में होगा माइनस लाग 2 और माइनस लाग 5 ठीक है तो अब आप इसके वेल्यूस लिखते है लाग 3 लाग 2 और लाग 5 की वेल्यूस को कर रहा है तो ना इस विल बेकल टो 4 कर रहा अग्रेन माइनस को कि कर ढाग्रे माइनद का बत्रव रहा कि लाग डिसके वेल्यूस लाग अव्रेन सबomina मालूम का मैं के गाल लाग 5 की वालू को करते हैं ठीक है तो यह 0.6790 अब इसको काल्कुलेट करते हैं चल्ड इसको मैं काल्कुलेटर के त्रू शाल करना हूं मैं माल cleanup 4.717-0.180 ऐख शाल इसको काल्सी राओ So this means 4 multiply by minus 0.5229 ठीक है अब अब अगर आप इसको 4 से multiply करोगे problem पास जो result हाएगा वो minus 2.0916 So ये इसका answer हो जाएगा ठीक है ये ता आप लोगों का exercise 6.3 इंशाला नेक्स वीडियो में आप नए exercise शुरू करेंगे तब तक के लिए अल्ला हाफिस